नमस्कार दोस्तों, लेटेस्ट अपडेट्स एंड रिव्यूज के लिए सब्सक्राइब कीजिए एकलव्य स्टूडियोज को और बेल आइकन बजाना ना भूलें।
Hello friends, welcome to my channel Eklavya studio. तो हम बातें करेंगे इस मेघा और स्मिता के बारे में। मेघा और स्मिता के बीच में जो हेयर कलर के डिस्कशन चल रहा था, 18,000, 7,000, इन सब का जो बातें चल रही थी वो ऑलरेडी आप लोगों को पता है। तो आज महेश जी ने इस बात पे काफी ज्यादा क्लास ली है स्मिता की। यानी कि महेश जी ने पूछा कि स्मिता तुम्हारे हेयर कलर कितने का करा है? उसने बोला 7,000 to 8,000। तो बोले तो क्यों इतने का कराया, डोनेट क्यों नहीं किया तुमने, कभी आज तक डोनेशन किया? उसने बोला नहीं। तो क्यों नहीं किया? तो मैंने बहुत खर्च नहीं किए, थोड़े बहुत खर्च किए। तो जितने भी किए, अगर तुमने 1000 भी किए तो क्या तुमने कुछ भी डोनेट किया? नहीं। जो तुम ये कपड़े पहनती हो ये सारे स्पॉन्सर कितने के होते हैं? ये कपड़े जो तुम डेली स्टाइलिश कपड़े घूम फिर के पहनती हो वो कितने के होते हैं? उसने बोला पता नहीं कितने के होते हैं, पता है लेकिन कम के ही होते होंगे। तो स्मिता ने काफी प्रीटी ड्रेस पहना था सैटरडे एपिसोड में और उससे पूछा कि ये जो ड्रेस तुमने पहना है वो कितने का होगा? 20,000। नहीं इतने महंगे, हाँ ये ड्रेस हो सकता है। तो क्यों? क्योंकि ये स्पॉन्सर कपड़े हैं इसलिए नहीं है। और तुम जो कॉस्मेटिक यूज करती हो कितने के होते हैं वो? तो इतनी सारी चीजें उसको सुनाई गई है। यानी कि तुम्हारे जब उसने एकदम क्लियरली मना कर दिया नहीं मैं महंगे कॉस्मेटिक यूज नहीं करती हूँ, मैं कुछ नहीं करती हूँ। एक्चुअली महेश जी जो उसने आईब्रो, लिप्स, नोज ये सब जो उसने ठीक कराए हैं अपने, उसकी बातें करना चाहते थे बट वो डायरेक्टली तो बोल नहीं सकते थे, जो कि क्लियरली शो में वो दिख रहा था कि वो किस तरह से मेघा को हमेशा डाउन करने का ट्राई कर रही थी, जो कि हो नहीं पाया। और इस बात पे महेश जी ने भी काफी ज्यादा उसकी क्लास लगाई और बोला कि क्या मैं तुम्हारा बिल निकालूं, क्या मेरे पास सब चीज का मैं अगर चाहूं तो मैं आज निकलवा सकता हूं, लेकिन मैं इस चीज में घुसना नहीं चाहता हूं, तो पर्सनल कमेंट नहीं करना चाहिए। कौन कितना खर्च कर रहा है, कौन क्या कर रहा है, उसने कमाया है तो वो खर्च कर रहा है, नहीं कमाया तो नहीं करेगी। तुम या कोई और कमेंट करने वाला नहीं होता है। तो स्मिता की लगी है काफी जम के क्लास और इस क्लास में फिर भी उसको समझ नहीं आया, वो काफी ज्यादा कंफ्यूज तब भी दिखी है और वो आगे भी दिखती रहेगी ऐसी कंफ्यूज। तो आप अपनी व्यू हमें कमेंट के थ्रू जरूर बताइएगा जो महेश जी ने स्मिता को बोला वो कितना सही था और कितना राइट था। So do comment and subscribe करना ना भूले, लाइक करना ना भूले, कमेंट कीजिए, comment comment comment. So bye bye, take care.